नमस्कार किसान साथियों। किसान साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मिर्च का पीलापन कैसे दूर करें, वो भी मात्र चार से पाँच दिन में। यदि किसान साथियों आपकी मिर्च में भी पीलापन है, फसल कमजोर है, फसल में फल फूल कम मात्रा में बन रहे हैं, तो इसके लिए आपको आपकी मिर्च की फसल में कौन सी खाद के साथ कौन कौन सी दवाओं का छिड़काव करना है, जिससे कि मिर्च का पीलापन दूर होने के साथ साथ मिर्च में फल फूल भी ज़्यादा मात्रा में आए और फल फूल ड्रॉप होने की जो समस्या है वो भी देखने को ना मिले। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने कृषि मित्रों में शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए किसान साथियों, मिर्च की फसल में पानी की अधिकता के कारण भी पीलापन देखने को मिल सकता है। रस चूसक कीटों के द्वारा पौधे की पत्तियों का रस चूस लेने पर भी पौधों में पीलापन आ जाता है। तो आप इसे कैसे दूर कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो आपको लेना है पाँच किलोग्राम कैल्शियम नाइट्रेट, पाँच सौ ग्राम बोरान और इसके साथ आपको लेना है तीन किलोग्राम सल्फर प्रति एकड़ के हिसाब से। इन तीनों को अच्छे से मिलाकर प्रति एकड़ खेत में बिखेर कर पौधों की जड़ों पर मिट्टी चढ़ा देनी है और अगले दिन आपको अपनी फसल में हल्की सिंचाई कर देनी है। ये था किसान साथियों खाद के रूप में मिर्च का पीलापन दूर करने का तरीका। अब बात करते हैं कि स्प्रे के द्वारा हम कैसे मिर्च का पीलापन दूर कर सकते हैं। तो आप स्प्रे में 250 ग्राम ह्यूमिक एसिड या फिर 250 एम एल धनजाइम गोल्ड के साथ 100 ग्राम थाइमेथोक्सम 25% डब्ल्यू जी का घोल बनाकर छिड़काव कर दीजिए। किसान साथियों, अगर बताए गए खादों के साथ बताए गए स्प्रे को अपनी मिर्च की फसल पर करते हैं तो निश्चित ही चार से पाँच दिनों के अंदर मिर्च में जो पीलापन है, फल फूल कम मात्रा में बन रहे हैं या फिर फल फूल ड्रॉप हो रहे हैं, तो ये सारी समस्याएं चार से पाँच दिन में कंट्रोल हो जाएंगी। साथियों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल Rajz Agritech को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।